राम में कौन कौन से गुण थे, कैसे राम राम बन गए, कैसे राम भगवान बन गए, कैसे राम महान बन गए, कैसे राम पूजनी हो गए, कैसे राम इतने उचे उठ गए, कैसे राम का नाम जपा जाने लगा, राम में कौन कौन से गुण थे, वह मैं आज आपके बीच में वरणन कर देना चाहिए जिसके मन में इच्छा हो उन गुणों को अपने जीवन में उतार ले वो राम जैसा प्रभाव पैदा कर सकता है बताओं ध्यान से सुनो संस्कृत में बताओंगा धर्मे ततपरता मुखे मधुरता दाने शमुत साहिता मित्रे अबंचकता गुरो बिन्यता चित्त इत गंधीरता आचारे सुचिता गुणे रसिकता सास्त्रे सु बिज्यात्रता रूपे सुन्दरता सिवे भजनता तोई मस्ति वै रागवा तोई मस्ति वै रागवा अब बताओ यह संसक्रत में बोला हूँ इसका अर्थ हिंदी में बता दू तो ज्यादा अच्छा है शरल हो जाए सब किस समझ में आजाए क्योंकि बहुत सी बाते सत्संग इतनी कठिन हो जाती है कि लोगों के पल्ले नहीं पड़ती है लेकिन मेरी सबी सत्संग की बाते इतनी सरल हो जाती है कि अगर पड़ोस में कोई बेल खड़ा हूँ भी समझ जाता है क्या कह रहे है भासा वो बोलनी चाहिए ब्याख्या वो करनी चाहिए परिभासा वो देनी चाहिए जो की हर वेक्ती के समझ में उतर जाए बिद्धता का महत नहीं है सुद्धता का महत है ब्याकरण का महत नहीं आचरण का महत है याद रखना अगर ब्याकरण गलत हो जाए चिंता की बात नहीं है लेकिन आचरण गलत हो जाए तो सारी जिन्दगी चिंता में ही जलती रहती है धर में तत परता ये जितने वरणन में करने जा रहा हूँ ये चीजे मनस्य को राम बना देती है भगवान बना देती है ये चीजे जिसके अंदर विक्सित हो जाती है जिसके अंदर डबलप हो जाती है वो विक्ती भगवत दुल्ल हो जाता है प्रभू बन जाता है शास्त्र कह रहे हैं, मैं नहीं कह रहा हूँ, कबीर नहीं कह रहे हैं ये बात तो निती सास्त्र की में बता रहा हूँ धर्मे ततपरता कहते हैं कि जो इनसान धर्म के लिए सदेव ततपर रहता है कभी ढीला नहीं रहता है, आलस नहीं करता है धर्म के कारे के लिए टल मटोल नहीं करता है इधर उधर नहीं करता है धर्म की रच्छा के लिए धर्म को बढ़ाने के लिए धर्म का विकास करने के लिए धर्म की महिमा को उच्छा उठाने के लिए जो बेक्ती तन से मन से धन से हर चीज से समर्पित रहता है उसके अंदर समझ लेना कि राम का लच्छन दिखाई दे रहा है पहली बात अब धर्म के लिए शावधान हो जाए आज आदमी इंद्रियों के आकर्षण में आ करके मन की चंचलता में आ करके जिहिवा की लोलुपता में आ करके अपने धर्म को खंडित कर देता है और जिन इंद्रियों की चंचलता के कारण जिन मन के उदबेग के कारण मन से धर्म से विचलित होता है वे इंद्रियों मरने से पहले ही उसका साथ छोड़ देती है और वो सरीर भी उसका साथ छोड़ देता है और धर्म तो पहले ही वो सहे में ही छोड़ चुका है तो उसके साथ परलोग जाते समय कौन रह जाता है उस आत्मा को नरक की अधोगती में ही दुख पाना पड़ता है किसी गाओं में एक अदमी रहता था वो शादमी ने तीन दोस्त बनाए थे कुछ लोगों के तो ज़्यादा दोस्त होते हैं लेकिन कुछ लोग सीमित दोस्त रखते है और दोस्त भी उतने बनाओ जितने निभा सको दोस्मन भी उतने बनाओ जिनसे निपट सको कहीं इतने दुस्मन न बना दो कि तुम्ही निपट जाओ इसलिए दुस्मनी भी बहुत बढ़ाना नहीं चाहिए और दोस्ती भी ज़्यादा फिर डीलिंग करने में कठना ही आती है और फिर प्रीती हो गई तो निभाना पड़ता है न निभावनो तो प्रेमी भी दुखी न राज होते है प्रीती करो निर्वाह करो अनरीती करो वही कहना है बाढ़ी के प्रीती अथा वही तो दुख्शो सुख्शवइशमा तु जो स्रेठ था आदमी था उसके तीन दोस्त थे बाबा, सामने देखा सोजाओं तीन दोस्त थे पहला दोस्त 24 गंटे साथ में रहता था चोली दामन का साथ था गहरी दोस्ती थी ना दोस्त छोणता था ना सेट छोणता था दोनों शट के रहता था दोसरा मित्र दिन भर साथ रहता था रात को छोण कर साथ अपने घर चला जाता था तीसरा मित्र कभी-कभी मिल जाता था और ना मिले तो सेठ जी को परवाह भी ज़्यादा नहीं थी तीसरे मित्र की तो जिस मित्र की सेठ जी परवाह नहीं करते थे तो वो मित्र भी सेठ जी की परवाह कम करता था तुम जिससे जितना प्रेम करोगे वह विक्ती भी तुम को उतना प्रेम करेगा जिसको जितना याद करोगे वह तुम को उतना ही याद करेगा याद रखना मेरे भाईयो बेहनो ये मत सोचना कि वो हमसे कितना प्रेम कर रहे हैं अगर तुम गुरू को एक बार याद करते हो तो गुरू भी तुमको जरूर याद करता होगा गुरू तो ऐसे है जैसे इंजन पर चड़ी हुई बड़ी पुली और तुम ऐसे हो जैसे मोटर पर लगी हुई छोटी पुली जब बड़ी पुली एक राउंड घूमती है तभी मोटर की पुली जो है कई राउंड घूम जाती है गुरू तुमको एक बार याद करता तब तुम कई बार याद कर पाते हैं मन के अंदर यादे चलती है महान शंत को सुबेश शाम बेट करके ध्यान में याद कीजी याद कम आए तो उनका फोटू रख करके उनकी याद कीजी असमरती कीजी जब उनको याद करोगे तो तरंगे वहां तक पहुँचेंगी फिर वह तुम्हारी आशिरवाद सुच्छ पूप से भेज़े अपने माता पिता से खोग प्रेम करो बतनी से भी प्रेम रखो बच्चों से भी प्रेम रखो भाई से भी प्रेम रखो ये मत सौचो कि तो उनको प्रेम करना ही पढ़ेगा प्रेम को खीच लेता है अब प्रेम तुमारी तुमारी तरह से कम है तो उधर से कम मिलेगा एक छोटा सा बालक 36 गड़ में जम मैं जाता था तो वो साइड में खड़ा हो जाता था तो मैं एक दिन नहीं देखा दो दिन नहीं देखा लेकिन तीसे दिन नजर पढ़ी तो पूछा तेरा नाम क्या है तो नाम बताया फिर उसे बात किया उसको प्रशाद दिया उसकी सिर पे हाथ रखा फिर में विदा हो गया तो एक दिन भोजन नहीं किया उसने फोन आया वो बच्चा लेटा है भोजन नहीं कर रहा है कहता है गुरू जी मोबाइल में बोलेंगे तब भोजन करेंगे वो छोटा बच्चा मेरे को मोबाइल से बात में करनी पड़ी और उसको बोलना पड़ा तो उसने कहा कि हमेशा हमको ध्यान रखना आप मैंने का तू ध्यान करें बोले मैं करूँ न करूँ तूम ध्यान रखना मेरा ती प्रेम की लगन ऐसी होती है आप प्रेम कीजिए अगले विक्ती को आपसे प्रेम करना ही पड़ेगा और प्रेम में वो सकती है कि भगवान को भी प्रेम में बंध जाना पड़ता है तो इनसान की तो बात ही क्या है प्रेमवा में भूले भगवान हो सिवरी के घरमा प्रेम में कृष्ण भूल गए थे बिदुर जी के साग भाजी में प्रेम में राम भुल गए थे शिवरी के बेर में अप्रेम में ही ये संत नैपाल बाडर से आकर भूल गए है मारू बर्डिय में ये प्रेम का ही खेल है कि इतनी दूर आना जब हम आश्रम से चलते हैं हम को ऐसा नहीं लगता कहीं बाहर जा रहे हैं ऐसा लगता है अपने सब प्रेमी भक्तों में जा रहे हैं सब जगे आनन्द ही आनन्द है पूरे भारत के शत्र प्रदेशों में मैं जाता हूँ और जहां जाता हूँ वहाँ वही प्रेम की गंगा बहादो बस आनन्द ही आनन्द है तो मैं आप से कहूँगा सबसे पहले प्रेम का शागर अपने घर में लहराईए अपने घर को आनन्द से भर दीजिए जो विक्ति त्याग नहीं कर सकता उसका प्रेम भी मर जाता है जिसके अंदर त्याग है गम खाने की सकती है सहने की सकती है उसी की सिंदगी में प्रेम का पोधाहरा भरा रहता है अन्य था प्रेम सूख जाता है इसलिए कुछ कुछ त्याग करना सीता जी ने राम के प्रेम को निभाने के लिए अंगूठी का त्याग कर दिया था सोना का त्याग कर दिया था राम के प्रेम को निभाने के लिए विध्या के सुखों को त्याग कर दिया था लच्छमण जी राम के साथ चले गए थे प्रेम केवल त्याग मांगता है त्याग मांगता है भाई का प्रेम निभाना है त्याग सिखिए माता पिता का प्रेम निभाना है त्याग सिखिए और मैं आप से सही निवेदन ये करता हूँ यदि आप की अंदर त्याग है तो आप विश्व में कहीं चले जाओ तुमको ज्यादा प्रेमी ही प्रेमी मिलेंगे नालाइक बहुत कम मिलेंगे गलत लोग भी प्रेमी हो चाले बिहार में मैं गया था तो एक गाउं में समागम था तो मैंने खा बड़ा प्रेमी इस गाउं में बोले आधे चोर रहते इस गाउं में तो हमने कहे तो बहुत प्रेम कर रहे हैं बोले आप प्रेम कर रहे हैं बाकी है गाउं गलत तो मेल जरूर छुटे गा, उस गाउं में भारी परिवर्तन आया, अगर तुम किसी शंत से प्रेम करोगे तो निश्चित है तुम्हारे अंदर सुधार सुरूफ हो जाएगा, बेश्या से प्रेम करोगे तुम्हारे अंदर बिगाड सुरूफ हो जाएगा, सरावी से प्रेम करोगे तुम भी सरावी धीरी-धीरे बन जाओगे जुआरी से प्रेम करोगे जुआ खेलने की आदत पकड़ेगी और संत से प्रेम करोगे भक्ती करने लग जाओगे और भक्त से प्रेम करोगे तो उसके साथ में कभी सतसंग मारू बरडिया में सुनने आजाओगे गुरू की संगत से बहुत फाइदा है गुरू के चरणों में बहुत लब है गुरू के चरणों में सुख भी है सांती भी है संपती भी है उन्नती भी है विकास भी है शम्मान भी है यस भी है किरती भी है नाम भी है धनधाम भी है सब काम भी है विश्वा मित्र गुरू के चरणों में राम जुड़ गए थे तो राम विश्व के मित्र बन गए थे राम भगवान बन गए थे गुरू क्या नहीं बना सकता है तुमको एक मौर्थिकार जब पत्थर में हाथ लगाता है तो भगवान की मौर्थी बन जाती है उस पत्थर की पूजा सुरू हो जाती है और जब ये गुरू किसी इंसान के सिर पे हाथ धरता है और चरणा मर्थ पिलाता है और अपने आचरण उसके अंदर प्रेशित करता है तो उस इंसान के अंदर महान मूर्ती बनती है भगवान की मूर्ती बन जाती है